राम राम जी। आज आप सभी का स्वागत है LALA Ji Ka Dhaba में। आज मैं अपने ढाबा पे आलू की भुजिया आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आजकल आलू का मौसम भी है और छोटा छोटा आलू इस समय अवेलेबल होता है। मैंने बहुत थोक के मात्रा, थोक भाव में अवेलेबल रहता है इस समय छोटा आलू, हर जगह छोटा आलू आपको मिल जाएगा इस समय। तो आलू की भुजिया आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर ये हमारी आलू की भुजिया की रेसिपी पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। अभी तक हमारा वीडियो आप, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपके पूरा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आलू के मौसम में आलू का ही सब बहुत कुछ, बहुत रेसिपी बनता है आलू का। आलू का तो जितना आप रेसिपी बनाएं, अभी मैं आपके साथ एक शेयर करने वाला हूँ रेसिपी, सब्जियों का राजा आलू की एक रेसिपी से भी शेयर करूँगा, जिसमें बहुत इंग्रेडिएंट्स आपको डालना होगा, वो बहुत बढ़िया बनेगा। ये देखिए, हम लगभग चार किलो आलू हमने छोटा-छोटा दाना का आलू लिया था और इसको देखिए ऐसे बारीक बारीक काट दिया है। वो काटने का तरीका भी आपको दिखाया हूँ कैसे काटना है। और छोटा आलू को छीलना नहीं होता है, इसको बस खाली बढ़िया से धोना होता है। पहले काट दे आलू को और फिर दो तीन पानी आलू को धोए, क्योंकि आजकल नया आलू है तो मिट्टी इसमें होता है। तो एक बार धो दे, दो बार धो दे, तीन बार धो दे आलू, तो आलू जितना धोएंगे तो ये सारा मिट्टी निकल जाएगा। दो, दो तीन बार तो कम से कम धोए धोए, अगर बहुत भी साफ़ है तो भी दो बार धोए, नहीं अगर थोड़ा मिट्टी वाली आलू है तो तीन बार भी धो दें। इसमें क्योंकि सबसे इसमें काम है, सबसे बड़ा काम है इसका कि तो पतला पतला काटना, चॉपिंग करना, और दूसरा काम है इसका धोना बढ़िया। बाकी तो इसमें और कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा ट्रिक्स तो है नहीं इसमें। लेकिन भुज्जी ये दाल चावल के साथ, रोटी रोटी के साथ बहुत ही मज़ेदार होता है। ये भी सबसे कम तेल मसालों से बनता है। तो देखिए हमने आप एक कढ़ाई दे दिया है और उसी में ढाई सौ ग्राम रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें सरसों का भी तेल डाल सकते हैं, सरसों का तेल से और बेहतरीन बनता है। और यहीं पे एक बड़ा चम्मच हमने जीरा डाल दिया है और इसको भी हम गोल्डन ब्राउन भून देते हैं। देखिए हमारा जीरा भून गया है। अब यहीं पे हम डालते हैं दस पंद्रह लाल मिर्च साबुत। भुजिया बनाने के लिए लाल मिर्चा ही डालने पे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो देखिए हमने ये भुजिया हमारा भुन रहा है। तो आप इसी तरह भुजिया बनाएं और हमें लिख के बताएं कि आपका भुजिया कैसा बना और आपने भुजिया बनाया कि नहीं बनाया। तो देखिए हमारा ये भुजिया कितना बढ़िया भून रहा है। और इसको, इसमें एक सबसे बड़ा बात यह है कि भुजिया जब भी बनाए आपको सीधा सीधा पीस रखना है तो इसको ढकना नहीं होता है, ढक्कन से मत ढके, तो ढक्कन से ढकने के बाद ये सीज जाता है, पूरा पूरा उबल जाता है तो टूटना शुरू हो जाता है। और यहीं पर हमने एक चम्मच हल्दी डाल दिया है, आधा चम्मच भी आप डाल सकते हैं इसमें भुजिया में। अगर आपको ज़्यादा पीला कलर मतलब हल्दी नहीं पसंद हो तो आप हल्का भी लाइट भी हल्दी डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं आप चाहें तो आप नहीं भी डालेंगे, कोई टेस्ट में फ़र्क नहीं आएगा। और देखिए यहीं पर हम धनिया पत्ता डाल दिए हैं। ये धनिया पत्ता भी इसमें ऑप्शनल है, धनिया पत्ता डालें ना डालें कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ खाएं और खिलाएं। जब तक हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए राम राम जी।